स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक नए वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अपना जो सुपर सेल का ये आईडी है उसमें अभी थोड़ा चेंजेस आया है और इसको अब हम लोग थोड़ा सजा उजा कर बढ़िया से रख सकते हैं। और अब हम लोग अपनी आईडी पर अपनी फ़ोटो और फिर अपने गर्लफ्रेंड की फ़ोटो नहीं लगा सकते हैं। अब हम लोग बढ़िया जो सुपर सेल एकदम अच्छा वाला दी है उसको लगा सकते हैं। आप लोगों में ऐसा कोई भी मत सोचिएगा कि अब हम लोग अपनी बढ़िया से प्रोफाइल पिक्चर लगा पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग अपनी नहीं लगा पाएंगे प्रोफाइल पिक्चर, सिर्फ जो सुपर सेल दी है उसको ही लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ यार अपने बारह तेरह चौदह पंद्रह बीस पच्चीस उंगलियों के साथ सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर जो साइड में घंटे का बटन है उसको दबाना न भूलिएगा। तो अभी सेटिंग को करने के लिए आ चुके हैं हम लोग अपने टाउन हॉल 14 के मैक्स बेस पर और फिर यहाँ पर देख सकते हो जो अपना साइड में सेटिंग का ऑप्शन रहता है उसको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे उसके बाद जहाँ से हम लोग अपनी आईडी चेंज करते हैं उसी के बगल में कनेक्टेड रहता है, तो उसको क्लिक करने के बाद आप लोगों को ऐसा कुछ इंग्लिश में बढ़िया से दे दिया जाएगा। सुपर सेल लिखिए भाई, बहुत ही अच्छी खासी अंग्रेजी है उनकी। लेकिन आप सभी लोगों को मैं बता देता हूँ यहाँ पर आप लोगों को डरने की कोई बात नहीं है, बढ़िया से अंग्रेजी आप लोग उस पर कंटिन्यू करो। फिर इसके बाद फिर एक ऐसा अंग्रेजी मिल जाएगा, इसको भी देखकर डरना नहीं है, ओके कर देना है इसको भी, चाहे कुछ भी लिखा रहे। अब इसके बाद आप लोगों को इंटर न्यू नेम करके आएगा, यहाँ पर आप लोगों को बढ़िया सा अपना सुंदर वाला सुशील वाला नाम लिख देना है। और ये जो आप लोग नाम लिखोगे, जहाँ पर आप लोग आईडी आप लोग चेंज करने लगते हो, जैसे ईमेल आईडी पर आप लोग की पहले ईमेल आईडी दिखती थी, उसके जगह पर ये नाम दिखेगा अब आप लोगों का। अब जैसे कि ये टाउन हॉल 6 की आईडी है तो मैं इसको डिमॉन टी एच सिक्स लिख देता हूँ। फिर इसके बाद यहाँ पर आप लोग को कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप लोग कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो आप लोगों को बहुत सारे फ़ोटो दिख जाएंगे, इसमें से आप लोग कोई भी फ़ोटो लगा सकते हो। मुझे तो लगा था यार ऐसा ऑप्शन आना चाहिए था जिसमें कि हम लोग अपना जो आधार कार्ड का फ़ोटो है उसको लगा सकें, क्योंकि आधार कार्ड की फ़ोटो सबसे अच्छी रहती है। तो ये वाला भी और बढ़िया ही फ़ोटो है, लेकिन उतना अच्छा खासा नहीं है। अगर ये देखा जाए ये भी ठीक ठाक ही है, ये भी उतना अच्छा नहीं है। तो यहाँ पर हम लोगों को अच्छा नहीं, जितना ख़राब से ख़राब रख सकते हैं फ़ोटो उसको रखिए। जैसे कि ये कुछ ठीक ठाक लग रहा है। तो यहाँ पर इसका बैकग्राउंड भी हम लोग चेंज कर सकते हैं, नीचे ऑप्शन दिया हुआ है। फिर जो फोटो और जो बैकग्राउंड आप लोग को अच्छा लगे उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जितने भी फ्रेंड्स आपके लिस्ट में जुड़े रहेंगे वहाँ पर इन लोगों का नाम आ जाएगा, अगर कोई भी आईडी ऐसी बनाए रहेगा तो। तो कोई भी फ्रेंड लिस्ट में नहीं बनाया है तो चलिए इसको स्किप कर देते हैं, बेइज्जती करवाने से अच्छा स्किप कर देना रहता है। तो जैसे ही आप लोग स्किप करोगे अब आप लोगों को कुछ ऐसा देखने को मिलेगा।
फिर इसके बाद जो यहाँ पर हम लोगों का ऐड करने का ऑप्शन है उस पर टच करने के बाद आप लोग ऐसे कुछ दुनिया में पहुँच जाओगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लास्ट ऑप्शन में हम लोग को क्लैश ऑफ क्लैन की जो फ्रेंड है उनको ऐड करने का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अब जैसे ही कोई बंदा आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड करेगा तो यहाँ पर जो सेटिंग है देख सकते हो वहाँ पर थोड़ा सा रेड कलर का कुछ करके ऐसे आ जाएगा। वहाँ पर फिर कनेक्टेड पर फिर से क्लिक करेंगे तो हम लोगों को जो फ्रेंड रिक्वेस्ट आया रहेगा वो दिख जाएगा। अब यहाँ से हम लोग ऐड कर सकते हैं। और फिर इसके बाद मान लीजिए आप लोग अपनी पूरी प्रोफाइल को बनाने के बाद इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो फिर से वैसा ही करना है सेटिंग पर। सेटिंग के बाद जहाँ पर कनेक्टेड का ऑप्शन है उसको क्लिक करना है और फिर यहाँ से आप लोग सब चीज़ चेंज कर सकते हो। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हम लोगों का जो नाम है उसको भी फिर से हम लोग चेंज कर सकते हैं, जो कि अभी लिखे हैं तुरंत। यहाँ पर receive friend request show online status ये सब चीज़ ऑफ कर सकते हैं। फिर इसके बाद जैसे ही आप लोग चेंज नेम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से नाम को भी अपने चेंज कर सकते हैं, जो कुछ लिखे हुए हैं उसको दूसरा वहाँ पर बदल सकते हैं। फिर इसके बाद अगर आप लोग अपनी आईडी को जब चेंज करने लगोगे तो आप लोगों को कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, मतलब कि अब इसमें आप लोगों को अपना जो ईमेल आईडी रहता है वो नहीं दिखेगा इसमें। और फिर देखा जाए तो यार ये जितने भी यूट्यूबर्स लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो गया है, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसी में होती थी कि आईडी चेंज करने में। पता चला अगर कभी हम लोग आईडी चेंज करते हैं और फिर उसका ईमेल आईडी दिख जाता था तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती थी, क्योंकि हम लोग का आईडी उससे बैन भी हो सकता था या फिर वो बंदा हैक भी कर सकता है कोई भी। तो देखा जाए तो ये बहुत ही बढ़िया फीचर है, जिससे कि अब सभी लोग जो स्ट्रीमिंग करते हैं उन लोगों को अपनी आईडी चेंज करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी और उनकी आईडी हैक भी नहीं होगी इतना। तो बस आज के लिए इतना ही, चलिए चलता हूँ, बाय बाय। मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग खेलते रहिए क्लैश ऑफ क्लैन, फोड़ते रहिए सबका बेस।